तो दोस्तों हमारे चैनल पर पीईटी की पूरी पूरी फ्री तैयारी चल रही है और पूरे के पूरे सब्जेक्ट आपके कवर किए जा रहे हैं। पूरा कर लीजिए, 10 से 15 दिन में पूरा सिलेबस हो जाएगा। इसके बाद हम लोग रिवीजन करेंगे अच्छे से, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। गुड इवनिंग सभी को, जय हिंद, राधे राधे। आवाज आ रही है? एक बार क्लियर कर दीजिए। आवाज आ रही है? क्लियर कर दीजिए। चलिए आवाज आ रही है, चलिए तो स्टार्ट करते हैं। देखो इसके पहले हमने जो पार्ट पढ़ाया था तो वहां पर आपके बौद्ध बुद्ध से संबंधित हमने कुछ मतलब इसके पहले वाला जो पार्ट था उसमें बुद्ध की क्वेश्चन लिया था और इसमें से आज लेंगे तो कुछ आपके कवर हो जाएंगे क्योंकि आपके, आपके सिलेबस में बुद्ध से संबंधित क्वेश्चन आने हैं, ठीक है। चलिए तो देखो पहला प्रश्न आपसे पूछा गया है, कह रहा है द्वितीय बौद्ध समिति का आयोजन कहाँ हुआ था? द्वितीय बौद्ध समिति का आयोजन जो हुआ था कहाँ पर हुआ था? जल्दी से बताइए, जल्दी से जवाब दीजिएगा। चलिए तो यहाँ पर आपका जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका उनतालीस का, वेरी गुड। यहाँ पर ऑप्शन राइट आपका राइट बिल्कुल है, सभी का जवाब है, लॉक कर दें। चलिए यहाँ पर बी आया है सभी का, तो हम यहाँ पर लॉक कर देते हैं ऑप्शन बी को, यहाँ पर वैशाली हो जाएगा, ठीक है, वैशाली हो जाएगा। बी नंबर आपका बिल्कुल सही आपका दिया गया है, ठीक है। और अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, कह रहा आपसे यहाँ पर कि तृतीय बौद्ध सभा किस स्थान पर बुलाई गई थी? तृतीय बौद्ध सभा किस स्थान पर बुलाई गई थी? यहाँ पर जवाब देना है चालीस नंबर में। चलिए तो चालीस का जवाब देना है और यहाँ पर सबकी वीडियो चल रही है, अच्छी बात है। तो चलिए ऑप्शन आपका यहाँ पर सभी का आ गया है। कह रहा है तृतीय बौद्धि जो आपकी हुई है पाटलिपुत्र, लॉक कर दें, लॉक कर देना, दिक्कत तो नहीं है, क्लियर कर दें तो ऑप्शन बिल्कुल सही है, ऑप्शन डी हो जाएगा। यहाँ पर पाटलिपुत्र में हुई थी जो कि आपकी तृतीय बौद्ध संगीति, ठीक है। और अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, यहाँ पर आपसे कह रहा है कि प्रथम बौद्ध समिति का आयोजन हुआ था, प्रथम बौद्ध समिति का आयोजन हुआ था, ये कहां पर हुआ था? चलिए यहाँ पर इकतालीस का जवाब देना है और यहाँ पर सही जवाब, चलिए दुर्गा पांडे, रिंकू पटेल, सचिन पांडे, राज सागर सा और सात्या सचिन, चलिए कृष्णा गुप्ता, निधि सिंह, चलिए काफी लोग यहाँ पर जुड़ चुके हैं। और देखो यहाँ पर आपका इकतालीस का ऑप्शन भी यहाँ पर लगभग सभी का जवाब आ गया है। हमने बताया था कि प्रथम बौद्ध समिति जो आपका आयोजन हुआ था यह आपके आजात शत्रु के शासनकाल में हुआ था, ठीक है। तो आपका राइट आंसर आपका बिल्कुल सही जवाब है बी नंबर, ठीक है। और अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे यहाँ पर निम्न में से किस शासक ने तृतीय बौद्ध सभा का आयोजन किया था? तृतीय बौद्ध समिति का आयोजन किया था, यहाँ पर जवाब देना है, सही जवाब क्या हो जाएगा? चलिए कृष्णा गुप्ता जी, और यहाँ पर कह सकते हैं नेट नहीं चल रहा है तो थोड़ा सा दिक्कत तो आपको हो गई, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए तो देखो यहाँ पर आपका दिया गया है आपका द्वितीय बौद्ध सभा का आयोजन जो आपका किया गया, यहाँ पर तैंतालीस का ऑप्शन राइट आपका बिल्कुल सही जवाब आपका बनेगा, जो कि आपने पढ़ा था आपकी काला शोक, याद रखिए यहाँ पर ऑप्शन बी काला शोक के समय आपकी हुई थी, बी नंबर आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है। अगले प्रश्न आते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ पर आपसे कह रहा है कि बुद्ध के जीवन की चार महत्वपूर्ण घटनाओं और उनसे संबंधित चार स्थानों का लेख दिया गया है। यहाँ पर दो स्तंभों में अंकित किया गया है, सुमेलित करना है। यहाँ पर बताइए, मिलान करिए, सुमेलित करिए, कौन सा आपके यहाँ पर सही हो जाएगा।
कौन? अरे क्लास ले रहे हैं। हम्म हम्म। चलिए तो भाई, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, हमने बताया भी था कि गौतम बुद्ध का जन्म, है ना, जन्म की बात किया है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जन्म जो आपका हुआ लुम्बिनी में हुआ, इसका आपको थ्री हो जाएगा, ठीक है ना। और जो ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई, तो आपके बोध गया में हो गया, इसका दो हो जाएगा। प्रथम वचन कहाँ पर दिया था, तो आपके सारनाथ में दिया था, इसका ये आपका हो जाएगा। और निधन जो हुआ था वो कुशीनारा या कुशीनगर, ठीक है, याद रखिए कुशीनगर को कुशीनारा के नाम से भी आपको जवाब मिलेगा, ठीक है। तो इस हिसाब से देखेंगे तीन दो एक चार, तीन दो एक चार देखते हैं कहीं पर ऑप्शन दिया है तीन दो एक चार, जो कि सॉरी एक दो तीन चार, मतलब कह सकते हैं कि आपका जवाब बिल्कुल सही है, यहाँ पर आपका सी वाला आपका सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, क्या आपसे यहाँ पर कि भारतीय कला में बुद्ध के जीवन की किस घटना का चित्रण मृग सहित चक्र द्वारा हुआ है। देखो घबराना मत, इस प्रश्न को देख के घबराइएगा मत। यहाँ पर देखो समझ लीजिए क्वेश्चन, आप जवाब हंड्रेड परसेंट सही दोगे। कह रहा है कि भारतीय कला में बुद्ध के जीवन की किस घटना का चित्रण मृग सहित चक्र द्वारा हुआ है। हमने कल के वीडियो में आपको बताया था स्टैटिक जीके में कि जो बुद्ध के यहाँ पर कह सकते हैं सारनाथ से जो लिया गया है उसमें से आपको मृग भी दिए हैं, दिया गया है, सिंह भी आपके चार सिंह भी थे। इसका मतलब है कि यहाँ पर आपका 45 का जवाब बनेगा आपका सी। प्रथम उपदेश दिया था, प्रथम उपदेश कहाँ पर दिया था, सारनाथ में, ठीक है, सारनाथ में। और जो बना हुआ है वो आपका उपदेश जो सारनाथ में बना हुआ है तो उसमें मृगदाव मतलब हरिण वन में आपका दिया गया था, ठीक है, मृगदाव ये बोल सकते हैं आपके हरिण वन में दिया गया था। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, यहाँ पर आपसे कह रहा है सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से यहाँ पर सुमेलित करना है। एक मिलान और कर लीजिए, और ये मिलान कर लेंगे तो उम्मीद है कि लगभग जो भी आपकी दिक्कतें हैं पूरी आपकी खत्म हो जाएंगी, ठीक है। देखिए यहाँ पर मिलान करिए जल्दी से। कह रहा आपसे यहाँ पर कि जन्म जो हुआ, जन्म का जो प्रतीक था, गौतम बुद्ध के जन्म का जो प्रतीक था वो क्या था, तो जन्म का प्रतीक था तो आपका यहाँ पर कह सकते हैं कि आपका बनेगा यहाँ पर कमल हो जाएगा, इसका फोर हो जाएगा। फिर आपका हो जाएगा प्रथम वचन जो दिया ये कहां पर दिया, तो आपके धर्म चक्र परिवर्तन हो गया, दो हो गया। फिर आपसे कह रहा है महाबोधि, महाबोधि यहां पर कह सकते हैं जो आपका क्या है एक वृद्धि आपका वृक्ष है, बोधि वृक्ष, इसका वन हो जाएगा। त्याग जो दिया है वो घोड़ा है, त्याग के क्या है घोड़ा है, तो इसका थ्री हो जाएगा। तो हो जाएगा कौन सा हो जाएगा चार दो एक तीन, चार दो एक तीन, चार दो एक तीन, चार दो एक तीन, तो चार दो एक तीन कहीं पर दिया है, चार दो एक तीन, ऑप्शन आपका यहाँ पर डी को आपका सही हो गया है ना। मतलब जितने भी आपके थे आपके क्लियर हो गए, ये इस प्रकार से घुमाए गए थे क्वेश्चन। अब आपको क्लियर हो गया, हमें भी विश्वास हो गया कि इस टॉपिक से आप प्रश्न गलती नहीं करोगे, है ना। चलिए अगला प्रश्न आपसे दिया गया है, चलिए ब्रज कुशवाहा जी हेलो। चलिए तो देखो दिया गया है करमापा, करमापा लामा तिब्बत के बुद्ध संप्रदाय के किस वर्ग का है। देखो नाम क्या दिया है, करमापा लामा।
तिब्बत के बुद्ध संप्रदाय के किस वर्ग के आते हैं? तो यहाँ पर याद रखिएगा सैंतालीस का ऑप्शन स्क्रीनशॉट लीजिएगा, इसका राइट आंसर आपका बनेगा बी नंबर क्यूंगपा। ठीक है, क्या है आपका? कंग्यूपा। ये जो कर मापा लामा है, है ना, ये बुद्ध संप्रदाय के जुड़े हुए हैं और ये जो संबंधित है कौन ना, तो आपके कंग्यूपा से जुड़े हैं। ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर सैंतालीस का बनेगा बी हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, यहाँ पर आपसे कह रहा है कि महात्मा बुद्ध के संबंध में कौन सा कथन आपका सही है। चारों ऑप्शन आपको दिख रहे होंगे। कह रहे हैं उनका जन्म कपिल वस्तु में हुआ था, क्या ये पॉइंट आपका सही है? तो जी हाँ, ये पॉइंट आपका सही है। दूसरा दिया है उन्होंने बोधगया में ज्ञान प्राप्त किया था, ये भी आपका पॉइंट बिल्कुल सही है, है ना। फिर आपसे कह रहा है उन्होंने वैदिक धर्म को अस्वीकार किया था, बिल्कुल सही बात है, उन्होंने वैदिक धर्म को अस्वीकार कर दिया था, ये भी इनका पॉइंट आपका सही है। अगला, उन्होंने आर्य सत्य का प्रचार किया, मतलब देखो किसने दिया, सत्य का प्रचार कर दिया, आर्य सत्य मतलब हंड्रेड परसेंट जो आपका सत्य है, तो मतलब ये भी आपका पॉइंट सही हुआ। तो इसका मतलब है कि आपका जवाब हो जाएगा एक दो तीन चार, ऑप्शन आपका डी सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपका दिया गया है कि बोध गया में बोधि वृक्ष अपने वंश की इस पीढ़ी का है। देखिए जो कह रहे हैं, कह रहा आपसे बोध गया में जो बोध वृक्ष है, ठीक है, बोध गया में जो बोध वृक्ष है वो अपने किस वंश के सकती, इस वंश की इस पीढ़ी का है, तो अपने वंश की इस पीढ़ी का है, कौन सी पीढ़ी का है? तो यहाँ पर आपका जवाब कौन बनेगा? पचास में अगर आपको पता है तो जवाब दीजिएगा, नहीं तो हम तो बता ही रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। याद रखिएगा ये जो आपका है ऑप्शन आपका सी हो जाएगा पंचम। ठीक है, कौन सा है? तो आपके पंचम है। याद रखिए वर्तमान में देखा जाए तो महाबोधि मंदिर स्थित जो आपका है वर्तमान में बोध वृक्ष नहीं है, बोध वृक्ष नहीं है क्योंकि आपको पता है कि जो आपके शशांक थे, बंगाल के एक शासक थे। याद रखिए अगर क्वेश्चन ये पूछा जाए कि बोधि वृक्ष को किसने कटवा दिया था, बोधि वृक्ष को किसने कटवाया था, तो बंगाल के एक शासक थे शशांक। ठीक है, कौन थे आपके? तो शशांक ने कटवा दिया था। तो वर्तमान में बोधि वृक्ष आपका नहीं है। उनके मूल वृक्ष के अनुसार देखा जा रहा है तो कह सकते हैं कि ये पांचवी पीढ़ी के हिसाब से आपका था, ये वृक्ष जो आपका पांचवी पीढ़ी का वृक्ष है। ठीक है, अगले प्रश्न आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ पर आपसे कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा बौद्ध पवित्र स्थल निरंजना नदी पर स्थित था। देखो यहाँ पर पूछा गया है कौन सा बौद्ध पवित्र स्थल है जो कि कौन सी नदी है, निरंजना नदी। ठीक है, कौन सी नदी है, निरंजना नदी। तो यहाँ पर निरंजना नदी पर स्थित जो आपका यहाँ पर पवित्र बौद्ध स्थल माना गया है वो आपका कौन सा है, तो यहाँ पर आपका जवाब कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन राइट। चलिए जवाब यहाँ पर ए आ रहा है, तो चलिए यहाँ पर ए आ रहा है तो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा बोध गया, है ना। जो पवित्र बौद्ध स्थल बोध गया है जहाँ गौतम बुद्ध ने सर्वप्रथम ज्ञान प्राप्त हुआ था, निरंजना नदी पर हुआ था। ठीक है, अगर क्वेश्चन पूछे कि गौतम बुद्ध को ज्ञान जो प्राप्त हुई थी वो किस नदी के किनारे, तो आप क्या जवाब दोगे, निरंजना। अगर ये क्वेश्चन पूछे कि जो आधुनिक फाल्गु नदी है, ठीक है, वहां पर एक जो आपकी नदी वर्तमान में एक नाम दिया गया फाल्गु नदी, ठीक है, कौन सी नदी आपकी है, फाल्गु नदी है। तो ये जो फाल्गु नदी को ही पूर्व में निरंजना के नाम से जाना जाता था। ठीक है, क्लियर हो गया। अगले प्रश्न आते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ पर कह रहा है बुद्ध के उपदेश किससे संबंधित हैं।
बुद्ध ने जो अपने उपदेश दिए हैं, बुद्ध ने जो अपने उपदेश दिए हैं वो उसमें क्या कहा है, वो जो संबंधित है किससे है? तो अभी हमने बताया आत्मा संबंधी विवाद, ब्रह्मचर्य या धार्मिक कर्मकांड या आचरण की शुद्धता और पवित्रता। तो याद रखिए बुद्ध ने जो उपदेश दिए उसमें से शुद्धता और कह सकते हैं पवित्रता, किसकी? आचरण की। तो आचरण की शुद्धता व पवित्रता संबंधित थे बुद्ध के उपदेश से, ठीक है। और इन्होंने जो भी उपदेश दिए हैं किस भाषा में, तो आपकी पाली भाषा में इन्होंने उपदेश दिया है, पाली भाषा में। जितने भी इनके ग्रंथ हैं वो भी आपकी कैसे हैं, तो आपकी पाली भाषा में ही हैं, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, क्या निम्नलिखित में से कौन बुद्ध के जीवन में ही संघ प्रमुख होना चाहता था? मतलब जब गौतम बुद्ध थे तभी वो कह रहे थे हम भैया बुद्ध के संघ में, मतलब कह सकते हैं मेन सदस्य वो बनना चाह रहा था। गौतम बुद्ध तो एक साइड करना चाह रहे थे। तो याद रखिए बुद्ध के जीवन में ही संघ का प्रमुख जो बनना चाह रहा था वो कौन बनना चाह रहा था? अगर आपको पढ़ाया गया हो तो आप जवाब जरूर देंगे। यहाँ पर याद रखिए तिरपन का ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा यहाँ पर ये नंबर देवदत्त, ठीक है। देवदत्त कौन थे? देवदत्त जो आपके थे ये बुद्ध के चचेरे भाई थे, ठीक है। क्या थे भाई? ये बुद्ध के चचेरा भाई था। कौन? देवदत्त, ये बुद्ध का चचेरा भाई था। वह पहले उनका अनुगत बना, मतलब पहले उनसे ज्ञान लिया और फिर उसका विरोधी बन गया। पहले उन्हीं के आप कह सकते हैं देखो ज्ञान लिया, बाद में विरोधी हो गया। जैसे हम आपसे पूछे कि आप अगर आपसे बोल आपसे बोलें कि आप हमसे ज्ञान प्राप्त कर रहे हैं, बाद में कहोगे अरे यार ये Dev GK Tricks चैनल सही नहीं है ना, तो भी आप हमारी अवहेलना करने लगोगे। तो बात वही हो गई ना कि पहले आपने ज्ञान लिया है, बाद में उसी में करने लगो, आप में बनने लगो, ठीक है ना। चलिए तो इसका ऑप्शन आपका यहाँ पर हो जाएगा देवदत्त हो जाएगा, ठीक है। अगले प्रश्न आते हैं, प्रश्न आपसे पूछा गया है, कह रहा है बौद्ध संघ में भिक्षुणी के रूप में, बौद्ध संघ में भिक्षुणी के रूप में स्त्रियों के प्रवेश की अनुमति बुद्ध द्वारा दी गई थी। मतलब कह सकते हैं कि बौद्ध धर्म में पहले स्त्री प्रवेश नहीं हुआ था, ठीक है, स्त्री प्रवेश नहीं था, लेकिन यहाँ पर कह सकते हैं कि एक आपका यहाँ पर था जहाँ पर अनुमति दी गई थी कि बुद्ध ने अनुमति दे दिया कि स्त्रियाँ भी हमारे इस बौद्ध संघ में शामिल हो सकती हैं, है ना। तो यहाँ पर याद रखिएगा कि यहाँ पर अनुमति जो आपकी हो सकती है सत्तावन का ऑप्शन कौन सा, यहाँ पर आपका बनेगा वैशाली में, ठीक है, वैशाली में ऑप्शन बी हो जाएगा, वैशाली में हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न आते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आप हमसे आगे बढ़ें। देखो एक जो बेस्ट टीचर होगा, बेस्ट गुरु होगा, ठीक है, जो गुरु होगा वो यही सोचेगा हमारे जितने भी शिष्य हैं वो हमसे आगे बनकर दिखाएँ, जो कि आपके माता पिता और एक गुरु ही सोच सकता है, ठीक है ना। लेकिन जो सोचे कि नहीं हम तो बस ऐसे हैं, तो भाई उनके लिए तो दिक्कत हो सकती है, है ना। चलिए कह रहे त्रिपिटक क्या है, त्रिपिटक जो आपका है क्या है, यहाँ पर अट्ठावन नंबर में देखो त्रिपिटक क्या है, गांधी जी के तीन बंदर थे, तो भैया गांधी जी के तीन बंदर नहीं, अब तो अब तो देखा जाए तो गांधी जी के चार बंदर हो जाएँगे। एक तो मोबाइल चलाने वाला हो गया जो दिन भर मोबाइल चलाता रहता है ना, तो यहाँ तो ये तो आपका होगा नहीं, ये भी आपका नहीं है ब्रह्मा विष्णु महेश, ये भी नहीं है, तो आपका जवाब हो जाएगा डी, बुद्ध के उपदेशों का संग्रह है। त्रिपिटक जो आपका कैसा है, बुद्ध के उपदेशों का संग्रह है, तो ऑप्शन राइट आपका बनेगा डी नंबर।
अच्छा, अगले प्रश्न को आते हैं। प्रश्न आपसे अगला है, कह रहा है निम्नलिखित में से किस बौद्ध ग्रंथ में संघ जीवन के नियम प्राप्त होते हैं। देखो कह रहा है कि जो लोग बुद्ध में शामिल होते थे, उस संघ में शामिल होते थे, तो संघ के जो जीवन के नियम है, जो नियम बताए गए हैं, ये नियम जो आपके थे वो किसमें बताया गया है। संघ जीवन के नियम जो बताए गए हैं बौद्ध ग्रंथ में, वो किस पर बताए गए हैं। इकसठ का जवाब क्या हो जाएगा? अगर आपको नहीं आता है तो हम जवाब दे रहे हैं, यहां पर याद रखिए ऑप्शन बी हो जाएगा विनय पिटक, ठीक है। इन प्रश्नों को स्क्रीनशॉट लीजिए। देखो सरल प्रश्न आप तो सॉल्व कर लेते हैं, लेकिन जो कठिन प्रश्न होते हैं उनका स्क्रीनशॉट ले, ले लिया करें और कॉपी में नोट ले, नोट कर लिया करें, ठीक है। तो इसका जवाब हो जाएगा कौन सा, बी हो जाएगा। संघ जीवन के नियम जो प्राप्त होते हैं वो गौतम बुद्ध के इसके विनय पटक पिटक से प्राप्त होते हैं। ऑप्शन आपके यहाँ पर बी सही हो जाएगा, ठीक है। अगले प्रश्न आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ पर आपसे कह रहा है यमक बुद्ध पिटक से संबंधित है। देखो यहां पर दिया है यमक, यमक बुद्ध पिटक से संबंधित है, तो ये किससे संबंधित है? देखिए कह रहा है ये जो संबंधित है एक दार्शनिक सिद्धांत है जो कि मिलता है किसमें, अभिधम्म पिटक में। तो इसका ऑप्शन आपका बनेगा सी, ठीक है। अभिधम्म पिटक में दार्शनिक सिद्धांतों का संग्रह मिलता है, है ना। तो यहां पर आपका जवाब जो हो जाएगा कौन सा हो जाएगा आपका सी हो जाएगा। इसका भी स्क्रीनशॉट लीजिएगा, ठीक है। और यहां पर आपसे अगला पूछा गया है, सर महिलाओं को प्रवेश संकिसा में मिला है, संकिसा में नहीं भैया, ठीक है। यहां पर आपसे अगला पूछा गया है निम्न में से किस बौद्ध साहित्य में साहित्य में महात्मा बुद्ध के नैतिक एवं सिद्धांत संबंधित प्रवचन को दिए। इसमें देखा गया है, कह रहा है कि किस बौद्ध साहित्य में महात्मा बुद्ध के नैतिक एवं सिद्धांत संबंधित प्रवचन है, मतलब उनके नैतिक और सिद्धांत ये जो आपके दिए गए कि इसमें, तो ये आपके सूत्र पिटक में, तो तीनों पिटक आपको मिल गए। तीनों पिटक में आपको पता चल गया कि नैतिक सिद्धांत जो आपका दिया किसमें, सूत्र पिटक में दिया गया है, ठीक है ना। और देखो जो इसके पहले हमने बताया था जीवन के बारे में, जीवन के बारे में दिया गया था विनय पिटक में दिया गया था, है ना। और यमक जो आपका दिया गया था जो आपके बुद्ध पिटक में, वो आपके अभिधम्म पिटक में दिया गया था। तीनों पिटक आपके कंप्लीट हो गए, ठीक है। अच्छा अगले प्रश्न को आते हैं। प्रश्न आपसे अगला है, कह रहे अशोकाराम बिहार निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? अशोकाराम बिहार निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? चलिए छाछठ का जवाब दीजिएगा। चलिए JP Patel ji good evening, good evening. Ravi ji good evening, Brajesh Kushwaha ji, सभी को राधे राधे। चलिए तो देखो अशोकाराम बिहार निम्नलिखित में से किस स्थान पर है? तो छाछठ का ऑप्शन राइट आपका जवाब क्या हो जाएगा? वैशाली में है, पाटलिपुत्र में है, कौशाम्बी में है या श्रावस्ती में? सही जवाब कौन सा हो जाएगा? तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका बी, आपके पाटलिपुत्र में। इसका ऑप्शन आपका कौन सा बनेगा? पाटलिपुत्र में हो जाएगा, ठीक है ना। जो लोग नए जुड़ रहे हैं, पहली बार चैनल पर आए हैं, तो जय हिंद जरूर लिखिएगा ताकि हमें पता चले कि आप लोग नए जुड़े हैं, है ना। तो हमारा आपका परिचय भी होता रहेगा, ठीक है। चलिए तो कह रहा है विश्व का सबसे ऊंचा कहा जाने वाला विश्व शांति स्तूप बिहार में कहाँ स्थित है? कहा जा रहा है कि ये विश्व का सबसे ऊंचा आपका है, ठीक है ना, जो कि विश्व शांति स्तूप है, और बिहार में जो आपका है कहां पर स्थित है? यहां पर सही जवाब क्या हो जाएगा? चलिए गुड इवनिंग रवि कश्यप जी, चलिए, और शोभा सिंह जय हिंद, तो देखिए विश्व शांति स्तूप बिहार में कहां पर है, कुछ लोगों के जवाब आ गए हैं और यहाँ पर जवाब डी आ रहे हैं भाई, सबका डी जवाब आ रहा है। देख लेते हैं क्या सही जवाब है, क्या जवाब बिल्कुल सही आ रहा है। तो यहाँ पर याद रखिएगा ऑप्शन आपका बनेगा यहाँ पर आपका सी राजगीर में है। सड़सठ का ऑप्शन आपका राइट आपका सी हो जाएगा राजगीर में है। बिहार में राजगीर की पहाड़ियां हैं और इसी पहाड़ी में आपका स्थित है जो कि विश्व का सबसे ऊंचा कहा जाने वाला विश्व शांति स्तूप है। ठीक है, तो आपका जवाब कौन सा हो जाएगा, यहाँ पर आपका सी हो जाएगा। ठीक है, जो लोगों ने यहाँ पर कह सकते हैं डी लगाया है तो, तो यहाँ पर समझ लीजिएगा। ठीक है, चलिए, और यहाँ पर मिट्टू जी, मिंटू जी यादव गुड इवनिंग। चलिए अगला प्रश्न आपका दिया है, कह रहा है बुद्ध की 80 फुट प्रतिमा, बुद्ध की 80 फुट बड़ी प्रतिमा जो बोधगया में है निर्मित की गई थी। ये जो 80 फुट की प्रतिमा है ये जो निर्मित की गई थी ये किसके द्वारा निर्मित की गई थी? जापानियों के द्वारा, थाई लोगों के द्वारा, श्रीलंकाई के द्वारा या भूटानियों के द्वारा? अड़सठ नंबर आपको जवाब देना है। और यहां पर आपका जवाब कौन सा हो जाएगा? जो 80 फुट की प्रतिमा है याद रखिए बोधगया में ये निर्मित की गई है, किसके द्वारा की गई है? तो याद रखिए ऑप्शन राइट आपका जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा जापानियों के द्वारा। किसके द्वारा? जापानियों के द्वारा है। अड़सठ का ऑप्शन राइट आपके यहाँ पर ही हो जाएगा जापानियों के द्वारा इसे बनाया गया है। अगर ये क्वेश्चन पूछे ये जो आपकी प्रतिमा है वो किस प्रकार से बनाई गई है, तो इसमें से कह सकते हैं लाल, ठीक है, कौन सा पत्थर है, तो लाल ग्रेनाइट का पत्थर है। ठीक है, ग्रेनाइट का पत्थर आपका यूज किया गया है, इसमें लाल ग्रेनाइट और बलुई पत्थर से निर्मित किया गया है। ठीक है, और इसको बनने में कितने वर्ष लगा था? सात वर्ष का समय लगा था। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, यहां पर आपसे कह रहा है कि सर्वप्रथम स्तूप शब्द कहाँ मिलता है? रौनक खतून जी मजबूरी है तो जा सकते हैं भाई, मजबूरी है तो जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जितेंद्र जी गुड इवनिंग। चलिए सर्वप्रथम स्तूप शब्द कहाँ मिलता है? 69 का ऑप्शन राइट आपका कौन सा हो जाएगा? तो आपका जवाब कौन सा हो जाएगा भाई? यहाँ पर आपका ए आ रहा है। चलिए अमित कुमार का जवाब ए आ गया है। और भी कोई है वाले? ए वाले और कोई भी है? चलिए तो यहाँ पर आपका जवाब बिल्कुल सही दिया है, यहाँ पर ए आपका बिल्कुल सही है। जो स्तूप शब्द मिलता है कहां पर मिलता है? तो आपके ऋग्वेद में देखने को मिलता है। ठीक है, तो ऑप्शन आपका जवाब हो जाएगा यहाँ पर 69 का आपका ए बन जाएगा। ठीक है, अगले प्रश्न को बढ़ते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है वह स्तूप स्थल जिसका संबंध भगवान बुद्ध के जीवन की किसी भी घटना से नहीं रहा है, यह आपका कौन सा है? देखिए ये प्रश्न लगभग सभी लोग जवाब दे सकते हैं। सत्तर का प्रयास करिए कि सभी लोग जवाब सही दें। चलिए तो अनु पटेल का जवाब यहाँ पर सत्तर भी आया है और राम कुमार का भी जवाब यहाँ पर सांची आया है। लव यादव जी का भी बी आ रहा है। चलिए बी आ रहा है और राम कपिल सबका भी आ रहा है। चलिए तो याद रखिए बिल्कुल सही जवाब है, यहाँ पर सांची ही सही होगा। ठीक है, सांची का जो स्तूप है ये कह सकते हैं कि इनके किसी भी जीवन से संबंधित आपका नहीं है। ठीक है ना, और यहाँ पर आपका जवाब जो हो जाए कौन सा हो जाएगा आपका बी। अच्छा ये भी संबंधित क्या है, ये जो कह सकते हैं इनकी अस्थियां हैं, सबसे बड़ा जो स्तूप बनाया गया है, इनके जो अस्थियां हैं चारों तरफ कह सकते हैं कि बोले कि ना कि इनकी अस्थि लेके यहाँ पर बना देंगे इस प्रकार से। ठीक है, तो यहाँ पर आपका सबसे बड़ा स्तूप कौन है, आपका सांची हो जाएगा। ठीक है, अच्छा अगले प्रश्न आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है निम्नलिखित में से किसे एशिया के ज्योतिपुंज के तौर पर जाना जाता है? एशिया के एशिया के ज्योतिपुंज के रूप में जाना जाता है।
यहाँ पर ब्रजेश कुशवाहा कह रहे हैं भाई सर, मतलब कह सकते हैं कि वो आ, कह सकते हैं जाना क्यों जाता है। देखो जाना इसलिए जाता है क्योंकि बोला कि इनकी, इनकी जो अस्थियां हैं वो अलग जगह, अलग अलग जगह गई और इनमें से सबसे बड़ा जो बनाया गया है वो सांची में बनाया गया था, इस कारण से क्वेश्चन बना था, ठीक है। अदर जगह में कहीं ना कहीं उनको कुछ ना कुछ प्राप्त हुआ था, ठीक है। चलिए तो देखो यहाँ पर चौहत्तर के जवाब लगभग आ रहे हैं और सेवेंटी फोर का ऑप्शन आपका बनेगा कौन सा, ऑप्शन राइट। चलिए तो यहाँ पर एशिया का ज्योतिपिंज कहा जाता है आपके गौतम बुद्ध को। किसे कहा जाता है? गौतम बुद्ध को कहा जाता है। तो आपका जवाब कौन सा हो जाएगा आपका? यहाँ पर आपका ये हो जाएगा लाइट ऑफ एशिया किसे कहते हैं, तो आपके यहाँ पर ये हो जाएगा, ठीक है। शायद आप लोग इंटर में पढ़े भी होंगे, है ना, इंटर में इंग्लिश में चैप्टर भी था द लाइट ऑफ एशिया. अगला क्वेश्चन आपका दिया है कि सर एडविन एर्नोल्ड की पुस्तक द लाइट ऑफ एशिया आधारित है। ये जो आपकी लाइट ऑफ एशिया पुस्तक है किसकी है? तो सर एडविन एर्नोल्ड की है, ठीक है। और ये जो आपकी आधारित है किस पर है? दिव्य, दिव्यावदान पर, ललित विस्तार पर, सुत पिटक पर या अभिधम्म पिटक पर। तो थोड़ा सा आपके लिए कठिन हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर याद रखिएगा इसका राइट आंसर हो सकता है किसी का जवाब सही हो। चलिए यहाँ पर किसी का तो ये आया, चलिए, लेकिन आपका जवाब जो हो जाएगा 77 का, ये आपका बनेगा बी, ये ललित विस्तार पर आधारित है, ठीक है। किस पर आधारित है? तो ऑप्शन आपका बनेगा यहाँ पर बी, ललित विस्तार पर आधारित है, ठीक है। और इस पुस्तक का जो प्रकाशन हुआ था ये 1879 में इसका प्रकाशन हुआ था लंदन में। कहां पर किया गया था? लंदन में हुआ था, ठीक है। तो आपका जवाब यहाँ पर बी सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को बढ़ते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है कि बौद्ध धर्म के महायान और हीनयान संप्रदायों, संप्रदानों जो संप्रदाय हैं, तो संप्रदायों में सर्वाधिक मौलिक अंतर निम्नलिखित में से कौन सा है? तो अभी आपने देखा कि गौतम मतलब बौद्ध धर्म को दो भागों में तोड़ा गया, एक हीनयान एक महायान। इनमें से सर्वाधिक जो अंतर देखने को मिलता है, ये अंतर जो देखने को मिला है वो किस पर मिलता है? अहिंसा पर, जाति रहित समाज पर, देवी देवताओं की पूजा पर या स्तूप पूजा पर। तो यहाँ पर आपका जवाब कौन सा हो जाएगा 78 में। तो याद रखिए इनमें से सबसे बड़ा अंतर है किसमें, तो आपके देवी देवताओं की पूजा के लिए, ठीक है। किसके लिए? तो आपके देवी देवताओं की पूजा के लिए ये आपका सर्वाधिक मौलिक अंतर देखने को मिलता है, ठीक है। ऑप्शन आपका बने कौन सा, यहाँ पर आपका हो जाएगा सी। अदर आप देखेंगे जैन धर्म में लगभग सभी में आपका होता है, लेकिन अंतर घूम फिर के आता है तो आपकी मूर्ति पूजा पर आता है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है गौतम बुद्ध को एक देवता का स्थान किस राजा के युग में प्राप्त हुआ? चलिए इस प्रश्न का जवाब दीजिए कि गौतम बुद्ध को जो देवता का स्थान प्रदान हुआ है, ये स्थान जो प्रदान हुआ है वो किस राजा के समय हुआ था? 79। चलिए तो यहाँ पर आपका 79 का जवाब यहाँ पर आ रहा है। कनिष्क बोल रहे हैं भाई, कनिष्क बोल रहे हैं, कुछ लोग कनिष्क दे रहे हैं। तो चलिए यहाँ पर कनिष्क को यहाँ पर लॉक करने का प्रयास कर रहे हैं सब लोग। अगर कनिष्क लगा रहे हैं तो याद रखिए 79 का ऑप्शन बी बिल्कुल सही है, कनिष्क। मतलब कह सकते हैं देवता का स्थान जो दिया था वो राजा कौन थे, तो आपके यहाँ पर कनिष्क के युग में प्राप्त हुआ था। ऑप्शन आपका यहाँ पर बी सही हो जाएगा। और आपको भी पता है कि जो आपकी चौथी बौद्ध संगीति हुई थी वो कनिष्क के ही समय में आपकी हुई थी, ठीक है। और अगले प्रश्न आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है कि भारत में पहले जिस मानव प्रतिमाओं को पूजा गया वह कौन थी?
भारत में सबसे पहले जो मूर्ति पूजा हुई या प्रतिमाएं हुई, उनकी जो पूजा हुई वो सर्वप्रथम किसकी हुई थी? ब्रह्मा जी की, विष्णु जी की, बुद्ध की या शिव की? सही जवाब क्या हो जाएगा? तो सही जवाब सबका आ रहा है यहाँ पर आपका कौन सा ऑप्शन आपका यहाँ पर सी। तो देखिए यहाँ पर किसी किसी का डी आया है, लेकिन याद रखिए ऑप्शन आपका यहाँ पर सी हो जाएगा, बुद्ध की प्रतिमा को पूजा गया है, ऑप्शन आपका बनेगा सी नंबर। अगले प्रश्न आते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है देश में निम्न में से किसने मूर्ति पूजा की नींव रखी थी? अपने देश में, अपने देश में मूर्ति पूजा की जो नींव रखी थी वो किसने रखा था? यहाँ पर सही जवाब क्या हो जाएगा? चलिए इक्यासी का जवाब दीजिएगा, जैन धर्म ने, बौद्ध धर्म ने, आजीविकों ने या वैदिक धर्म ने। इक्यासी का ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? चलिए तो याद रखिए ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर इक्यासी का बनेगा ऑप्शन बी आपके बौद्ध धर्म ने, ठीक है ना। याद रखिए देश में मूर्ति पूजा का नींव किसने रखी? तो आपके बौद्ध धर्म ने। ऑप्शन राइट आपके यहाँ पर बी सही हो जाएगा, ठीक है। अगले प्रश्न पर आते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कहाँ देखो ये आपके History क्वेश्चन आपके हुए, अब यहाँ पर आपकी ज्योग्राफी को पढ़ना है, ठीक है। वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक भी करते चलिए, ठीक है। देखो ब्रह्मपुत्र नदी मतलब नदियों हम लोग पढ़ रहे थे, गंगा नदी कवर कर लिए थे, ठीक है। और आज हम लोगों को यहाँ पर ब्रह्मपुत्र नदी संबंधित जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं उनको कवर करना है। देख लीजिए थोड़ा सा मैप में, ताकि अभी आपको मैप समझ में भी आ जाए। देखो यहाँ पर आपका यहाँ पर मानसरोवर झील है, मानसरोवर झील में एक जगह पड़ती है चेमयोंग ग्लेशियर, ठीक है, चेमयोंग आपकी जगह पड़ती है, वहां से आपकी नदी निकलती है, ठीक है। और ये होती हुई आपकी कहाँ पर आती है? तो आपके अरुणाचल प्रदेश में, अरुणाचल प्रदेश में ये आपकी प्रवेश करती है, इसे दिहांग भी कहते हैं। और इसके बाद धीरे धीरे आके कहाँ आती है? बांग्लादेश में आती है, ठीक है। तो आप लोग ये जानते भी होंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अब इससे बने जो भी आपके क्वेश्चन होंगे वो आपके यहाँ पर हो जाएंगे। यहाँ पर सर हिंदी कितने टाइम आपके कराते हैं? तो भाई हिंदी की जो क्लास होती है पीटी की वो आपकी पाँच बजे होती है। वैसे स्पेशल क्लास हमारे चैनल पर साढ़े आठ बजे हिंदी की क्लास होती है, ठीक है, जो कि आपकी सबकी मतलब पूरी तरीके से आपकी मिक्स होती है। चलिए भारत में यरलुंग जंगबो नदी किस नाम से जाना जाता है? चलिए इसका जवाब दीजिएगा। कह रहा है कि भारत में यरलुंग जंगबो नदी किस नाम से जाना जाता है? देखो जीएस पढ़ने से ही तैयार होती है, जब बार बार पढ़ोगे तभी जीएस रटेगी, अन्यथा नहीं रटेगी, है ना। चलिए तो भारत में यरलुंग जांगबो नदी किस नाम से जाना जाता है? टू का जवाब देना है, यहाँ पर टू का सही जवाब कौन सा बनेगा? चलिए प्रयास करिएगा कि जितने भी क्वेश्चन हमने बताया है और जितने भी क्वेश्चन आपको पढ़ा रहे हैं, ये क्वेश्चन आपके पूछे हुए हैं, बार बार क्वेश्चन पूछे गए हैं। अब वर्तमान में जो नाम देखने को मिलता है, पहले आपने आपने पढ़ा होगा कि जो ब्रह्मपुत्र नाम है, सांगपो है, है ना, लेकिन अब जो आपको एग्जाम एग्जामिनर दे रहा है क्वेश्चन तो इस प्रकार से नाम दे रहा है, ठीक है, यरलुंग जांगबो नदी, तो आपके ब्रह्मपुत्र का कहते हैं, ऑप्शन के यहाँ पर सी सही हो जाएगा, ठीक है। अगले प्रश्न आते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है निम्न नदियों पर विचार कीजिए। यहाँ पर आपकी कुछ नदियां दी गई हैं, बोला गया है कि जो आपकी है आपकी कह सकते हैं, देखो उपयुक्त कौन सी नदी अरुणाचल प्रदेश से होकर बहती है।
तो अरुणाचल प्रदेश इसका मतलब कह सकते हैं कि यहाँ पर देखो लोहित नदी है जो कि आपके ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है, दूसरी आपकी सुबनसिरी है जो कि ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है, है ना। तो इसका मतलब है कि आपका ये तो हो जाए, लेकिन बराक नदी, बराक नदी भैया ये इसकी सहायक आपकी नदी नहीं है, ठीक है। बराक नदी इसकी सहायक आपकी नदी नहीं है। बराक नदी है कहाँ पड़ती है? तो याद रखिए बराक नदी जो आपकी है ये मणिपुर पहाड़ी से, ठीक है, कहाँ से निकलती है? मणिपुर पहाड़ी से निकलकर मणिपुर, मिजोरम, असम से बहती हुई ये आपकी बांग्लादेश में प्रवेश करती है, जो आपकी बराक नदी है, ठीक है। तो अब आपको समझ में आ गया बराक नदी भी। अगले प्रश्न आते हैं। अच्छा, इसका क्वेश्चन आपका जो आंसर कौन हो जाएगा? तो फोर का आंसर आपको पता चल गया कि कौन कौन सा है, तो आपका दो और तीन हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए अगला प्रश्न आपका दिया गया है, कह रहा है ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत में किस नाम से जानी जाती है? ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत में किस नाम से जानी जाती है? प्रश्न गलती मत करिए, है ना, प्रयास करिए कि पूरे पूरे सही हो जाएं, क्योंकि सरल प्रश्न गलती करेंगे थोड़ी दिक्कत होगी, और ऐसा नहीं कि पूरे पूरे सरल प्रश्न भी होंगे, नए प्रश्न भी आपको देखने को मिलेंगे। तो ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत में किस नाम से जानी जाती है? यहाँ पर सिक्स का ऑप्शन राइट आपका बनेगा कौन सा ऑप्शन आपका हो जाएगा डी, आपके सांगपो के नाम से जानी जाती है, सांगपो के नाम से, ठीक है। अगले प्रश्न को बढ़ते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है ब्रह्मपुत्र नदी का बहाव क्षेत्र है, ये जो बहाव क्षेत्र है ये कहाँ कहाँ पर है? बताइए कितने देशों से होकर ब्रह्मपुत्र नदी आती है? सेवन का जवाब दीजिएगा, तो आपका जवाब क्या हो जाएगा भाई? तो देखो ये आपकी आती है आपकी चाइना से, चाइना की बात करें तो चाइना तिब्बत में आ जाता है, फिर आपका बांग्लादेश हो गया, फिर आपके भारत में, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका जवाब कौन सा हो जाएगा, यहाँ पर ए आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है, ए होगा। यहाँ पर याद रखिए तिब्बत लगाना है, ठीक है, तिब्बत जो आपका है तो तिब्बत को ही सही करना, चाइना यहाँ पर ऑप्शन के हिसाब से है ना, तो यहाँ पर आपको तिब्बत, बांग्लादेश और आपका यहाँ पर कौन सा भारत। हाँ, अगर आपका तिब्बत ना होता तो ऑप्शन अगर चीन होता तो हम उसको पर्सनल कर सकते थे, लेकिन फोकस जो किया गया है वो किया गया है तीन देशों में आपका, तो आपका ए आपका जवाब आपका सही हो जाएगा, ठीक है। चार देशों से नहीं जाती है, तीन देशों से ही होकर जाती है। अगले प्रश्न आते हैं, प्रश्न आपसे अगला है, निम्न नदियों में से किनके स्रोत बिंदु लगभग एक ही हैं? मतलब ऐसी नदियां बताइए जिनके स्रोत बिंदु जो निकले हैं वो आपके निकले एक ही जगह से, और एक ही जगह से बात करें तो आपकी कौन कौन सी हो जाएंगी? यहाँ पर दस का ऑप्शन आपका बनेगा, यहाँ पर कौन सा, तो आपकी देखो ब्रह्मपुत्र नदी है ये आपकी है, और आपकी कौन सी है, सिंधु नदी, है ना, सिंधु नदी, ये दोनों ही नदियां एक ही जगह से आपकी निकलती है, बस मुहाना इनका अलग अलग हो जाता है। तो ऑप्शन आपके यहाँ पर सी सही हो जाएगा। अगले प्रश्न आते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, जो कि देख सकते हैं आप दक्षिण भारत की नदियों पर आ चुके हैं। दक्षिण भारत नदियों में आप देखेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो आपकी गंगा नदी हमने कल बता भी दिया था, इतनी नदियां हमने कल आपको कवर करा दिया था, ठीक है, ये भी कवर करा दिए हैं। अब दक्षिण भारत की नदियां जो आपकी हैं, यहाँ पर आपकी नर्मदा नदी है, ये नर्मदा नदी आपकी अरब सागर में आती है और ये भ्रंश से होकर बहने वाली नदी है, ठीक है। फिर ताप्ती नदी है, महानदी है, ठीक है ना, दामोदर नदी है, गोदावरी, ये आपको नदियां आप पढ़ना है जो कि आपको इसी में, ठीक है। चलिए यहाँ पर दिया गया, देख लीजिए, थोड़ा सा इसका स्क्रीनशॉट लीजिए और अगर आपको लिखना है तो इसे लिख भी सकते हैं।
नर्मदा नदी का उद्गम है अमरकंटक से, ताप्ती नदी का उद्गम है मुल्ताई पहाड़ी जो बैतूल जिला में है मध्य प्रदेश में, गोवा गोदावरी का जो उद्गम है वो त्र्यंबक में है, नासिक महाराष्ट्र में है, कृष्णा नदी जो कि महाबलेश्वर महाबलेश्वर है महाराष्ट्र में है, कावेरी का ब्रह्मगिर पहाड़ी जो कर्नाटक के कुर्ग में है, और आपका यहाँ पर कह सकते हैं जो आपकी कौन सी है आपकी महानदी, इसका जो आपका कहाँ पर है तो सिहावा साड़ी आपके धमतरी जो आपकी छत्तीसगढ़ में है, ठीक है। तो इसका स्क्रीनशॉट लीजिए और कॉपी में नोट कर लीजिएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगी। अब, अब यहाँ पर प्रश्न को सॉल्व करिए, ठीक है, प्रश्न को सॉल्व करिए, इस प्रश्न को घबरा मत जाना देखकर, बिल्कुल ईजी है। देखिए कह रहा है पश्चिमी घाट की नदियां डेल्टा का निर्माण नहीं करती हैं, कह रहा है डेल्टा का निर्माण नहीं करती हैं। फिर दूसरा दिया गया है कि कारण दिया है वे छोटे छोटे मार्ग से तीव्र गति से कठोर चट्टानों के ऊपर से प्रवाहित होती हैं। क्या बताइए ये दोनों ही पॉइंट आपकी क्या सही हैं, दोनों ही पॉइंट आपकी क्या सही हैं, सही है तो जवाब दीजिएगा। तो यहाँ पर आपका जवाब बिल्कुल सही है, यहाँ पर डेल्टा का निर्माण नहीं करती हैं, ये जलप्रपात का अर्थात एस्चुरी का निर्माण करती हैं। तो आपका जवाब यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर दोनों ही पॉइंट आपकी बिल्कुल सही दिए हैं, ए और आर दोनों सही हैं, और जो आपका आर है वो एक ही बिल्कुल सही व्याख्या करता है, है ना, बिल्कुल सही व्याख्या आपका हो जाएगा, ठीक है। अगले प्रश्न आते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ पर आपसे कह रहा है किताबों से प्यार हो गया है, तो भाई किताबों से प्यार होगा तभी तो आगे बढ़ पाएंगे, है ना। और अगर इधर उधर प्यार हो जाएगा, है ना, अभी नवरात्र नवरात्र चले थे और नवरात्र में अगर किसी का आशीर्वाद मिल गया होगा तो भी जिंदगी बर्बाद हो जाएगी। इससे अच्छा किताबों से प्यार हो गया तो बहुत अच्छी बात है ना कृष्णा जी। चलिए यहाँ पर दिया गया है नर्मदा नदी किन पर्वत श्रृंखलाओं के बीच स्थित है। नर्मदा घाटी जो आपकी है किन पर्वत श्रृंखलाओं के बीच स्थित है। यहाँ पर बताइए कि जो आपकी नर्मदा नदी घाटी है वो किन पर्वत श्रृंखलाओं के है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें कि आपकी नर्मदा नदी आपकी निकलती है कहाँ से, आपके यहाँ पर अमरकंटक की पहाड़ी है और इसमें से दो आपकी घाटियां पड़ती हैं। ये दो घाटियां कौन सी है, तो एक पड़ती है आपकी सतपुड़ा पहाड़ी, ठीक है, ये आपकी सतपुड़ा पहाड़ी है, और इधर आपकी ये विंध्याचल पहाड़ी, तो, मतलब कह सकते हैं कि जो श्रृंखला है। तो आपका जवाब हो जाएगा सी, सतपुड़ा और विंध्याचल आपकी श्रृंखला के बीच ये आपकी है जो आपकी नर्मदा घाटी है। और आपके देखा जाए तो अरब सागर में गिरने वाली सबसे लंबी नदी भी है, ठीक है। अगले प्रश्न को बढ़ते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है नर्मदा अपने मुहाने पर डेल्टा का निर्माण करती है। देखिए समझ लीजिएगा, गलती मत करिएगा, बड़ा इजी क्वेश्चन है, है ना। देखो ऐसे प्रश्नों से आप लोग घबराया मत करिए, ये सोचा करिए कि प्रश्न बड़ा अच्छा आ गया है, ऐसे प्रश्न को समझा करिए, ठीक है। चलिए नमस्ते रुचि जी, नमस्ते रचना, अच्छा रचना जी हैं। तो यहाँ पर देखो कह रहा है आपसे कि नर्मदा अपने मुहाने पर डेल्टा का निर्माण करती है, फिर कह रहा है कि वह एक भ्रंश घाटी से बहती है। तो भाई अभी हमने आपको पढ़ाया कि नर्मदा घाटी भ्रंश घाटी से तो बहती है, तो मतलब ये तो सही है, लेकिन नर्मदा घाटी डेल्टा का निर्माण नहीं करती है, ये करती है एस्चुरी का निर्माण, मतलब कह सकते हैं प्रपात का निर्माण करती है, ठीक है। इसका मतलब है कि ए वाला जो आपका ऑप्शन है, ए वाला जो आपका पॉइंट दिया है ये आपका गलत है। तो इस, इस हिसाब से जो आप लगाएंगे क्या लगाएंगे, तो ए आर आर दोनों तो ये गलत हो जाएगा, ये भी आपका गलत हो जाएगा।
कह रहा आपसे यहाँ पर कह रहा है ए सही है, आर गलत है, तो ये गलत हो जाएगा। डी आपका देखो कह रहा है ए गलत है परंतु आर सही है, तो ऑप्शन कौन सा बनेगा? ऑप्शन बनेगा आपको यहाँ पर डी नंबर आपका सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न आते हैं। प्रश्न आपसे पूछा गया है, कह रहा है निम्न में से कौन सी एक नदी डेल्टा का निर्माण नहीं करती है? यहाँ पर बताइए कि कौन सी नदी है जो डेल्टा का निर्माण नहीं करती है। चलिए चलिए Kuldeep ji good evening, Kuldeep ji good evening. चलिए दो देख सकते हैं, महानदी है, गोदावरी है, नर्मदा है और आपकी कावेरी। तो अभी हमने बताया कि जो आपकी नर्मदा नदी है, नर्मदा नदी है ये डेल्टा का निर्माण नहीं करती है, यह एस्चुरी का निर्माण करती है, प्रपात का निर्माण करती है। ठीक है, तो यहाँ पर कह रहे हैं नीराज जी कह रहे हैं ऐसे सब प्रश्न समझ नहीं आते हैं, तो भैया इतना इजी होते हैं, समझने का प्रयास करो, अपने आप को कुछ अच्छा सोचो तो आप हंड्रेड परसेंट समझ जाओगे। चलिए कह रहा है आपसे अधोलिखित में से कौन सी नदी विभ्रंश घाटी से प्रवाहित होती है? विभ्रंश घाटी से मतलब हो गया भ्रंश घाटी। हमने बताया कि इधर पर्वत श्रृंखला, इधर पर्वत श्रृंखला, इनके ऊपर से होकर नदी बहती है, तो कौन सी बहती है? तो आपके ऑप्शन में यहाँ पर आपकी नर्मदा नहीं है, और जब नर्मदा नहीं है तो आपके पास भी एक ऑप्शन और दिया गया है, कौन सी दी गई है? ताप्ती नदी है। तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा आपका? बी हो जाएगा, ताप्ती नदी। अरब सागर में सबसे लंबी नदी गिनने वाली जो आपकी है बंगाल की अरब सागर में, वो नर्मदा है, दूसरी आपकी ताप्ती नदी हो जाएगी, जो कि हमने आपको कल भी पढ़ाया था। अगला प्रश्न आपका दिया गया है, निम्न में से कौन सा जनपद नर्मदा बेसिन का भाग है? निम्नलिखित में से कौन सा जनपद नर्मदा बेसिन का भाग है? बेसिन का भाग पूछा गया है, नर्मदा बेसिन का भाग। तो यहाँ पर याद रखिए ये जो आपका दस का ऑप्शन बनेगा ये बनेगा कौन सा? तो यहाँ पर ऑप्शन आपका ये हो जाएगा राजनंदगांव। ठीक है, कौन सा आपका है? राजनंदगांव। लगभग देखा जाए तो छह प्रतिशत हिस्सा नर्मदा नदी की बेसिन के अंतर्गत ही आपका आता है। तो यहाँ पर ऑप्शन राइट आपका बनेगा ए नंबर राजनंदगांव हो जाएगा। ये छत्तीसगढ़ के उपयुक्त जनपदों में से है। ठीक है, ये पड़ता है कहां पर है? छत्तीसगढ़ के जनपद में पड़ता है। ठीक है, अगले प्रश्न आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, अमरकंटक से कौन सी नदी का उद्गम होता है? अमरकंटक से कौन सी नदी का उद्गम होता है? हमने बताया था जो आपकी अमरकंटक है उससे तीन महत्वपूर्ण नदियां निकलती हैं। एक नदी इधर जाती है, सोन नदी निकलती है, ठीक है, सोन नदी निकलती है, और एक नदी निकलती है आपकी नर्मदा नदी हो गई, और एक निकलती है आपकी महानदी हो गई। ठीक है ना। तो यहाँ पर आपका जवाब कौन सा हो जाएगा? अमरकंटक से यहाँ पर जो निकलती है वो आपकी कौन सी हो जाएगी, कौन सी नदी का स्रोत है? तो भाई आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा, इसका ऑप्शन आपका हो जाएगा कौन सा, यहाँ पर आपका हो जाएगा सी, नर्मदा घाटी हो जाएगी। ठीक है, नर्मदा हो जाएगी। अगर आप ये सोचो महानदी, तो भैया यह है ना कि जो एमपी से आपका क्या हुआ, छत्तीसगढ़ अलग हुआ, तो कहीं ना कहीं से कह सकते हैं कि वो एरिया को बोल दिया गया, अलग कर दिया गया इस कारण से। ठीक है, ऑप्शन यहाँ पर आपका सी हो जाएगा। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, कह रहा है नर्मदा नदी का उद्गम कहाँ से होता है? नर्मदा नदी का जो उद्गम है कहाँ से होता है? यहाँ पर भेड़ाघाट है, शहडोल घाट है, शहडोल है, होशंगाबाद है और आपका अमरकंटक। तो आपका जवाब हो जाएगा यहाँ पर आपका डी, आपके अमरकंटक। कहाँ पर है भाई? तो आपका ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर तेरह का हो जाएगा, अमरकंटक हो जाएगा। ठीक है, अगले प्रश्न को बढ़ते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है कि निम्न में से अरब सागर में गिरने वाली नदी कौन सी है? अरब सागर में गिरने वाली जो नदी है वो आपकी कौन सी है? अरब सागर आप लोग जानते हैं कि नहीं जानते हैं? ये भाई अल्लाह आपका अरब सागर है, ठीक है। और पश्चिम की ओर बहने वाली जो नदी इसमें से आपकी है वो आपकी कौन सी आपकी है? तो आपकी ताप्ती नदी, ठीक है। कौन सी आपकी ताप्ती नदी है जो मुल्ताई पहाड़ी के पास से आपके निकल कर आती है। तो ऑप्शन आपका बनेगा बी नंबर। अगले प्रश्न आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है कि भारत की निम्नलिखित नदियों में से कौन पश्चिमी घाट से नहीं निकलती है? देखो यहाँ पर एक नदी दी गई है जो कि आपके पश्चिमी घाट से नहीं निकलती है, मतलब इस जगह से नहीं निकलती है, इस घाट से निकलकर इस पर, इस साइड में नहीं जा रही है। तो यहाँ पर आपका जवाब कौन सा हो जाएगा? यहाँ पर आपका जवाब हो जाएगा उन्नीस का ऑप्शन राइट, उन्नीस का ऑप्शन राइट। भाई जल्दी से जवाब दीजिए। तो आपका देखिए यहाँ पर गोदावरी तो आपकी निकलती है, कावेरी भी है और कबाब भी है। यहाँ पर ऑप्शन आपका बी हो जाएगा ताप्ती या जिसे बोलते हैं तापी, ठीक है। ताप्ती या तापी नदी है जो कि यहाँ पर आपकी नहीं निकलती है, ठीक है ना। और ये कहाँ से आती है? तो अभी बताया मुल्ताई पहाड़ी से यहाँ पर आपसे निकल के आउट आती है, ठीक है। अगले प्रश्न आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, क्या आपसे यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन सी नदी तीन बार दो धाराओं में विभक्त हो जाती है और कुछ मील आगे जाकर पुनः मिल जाती है और इस प्रकार की श्रीरंगपट्टनम, श्री समुद्र और श्रीरंगम के द्वीपों का निर्माण करती है? देखिए एक नदी है जो तीन बार दो धाराओं में विभक्त होती है और वो दो धाराओं के बीच में द्वीप जैसे निर्माण करती है, श्रीरंगपट्टनम का, श्री समुद्रम का और आपके श्रीरंगम के, ये द्वीपों का निर्माण करती है। ये जो आपकी नदी है कौन सी है? बहुत अच्छा प्रयास है, बहुत अच्छा प्रयास है कि आपका जवाब बिल्कुल सही है, कावेरी नदी है। कौन सी नदी है? कावेरी नदी है जो कर्नाटक के कुर्ग जिले से ब्रह्मगिरी की पहाड़ी से निकलती है, ठीक है ना। और अगले प्रश्न को आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है कावेरी नदी का उद्गम है, कावेरी नदी का जो उद्गम है ये कहाँ से है? तो देखो कावेरी नदी अभी हमने बताया कि कर्नाटक के कुर्ग जिले के, है ना। तो यहाँ पर ऑप्शन आपका हो जाएगा ब्रह्मगिरी पहाड़ियों से। कहाँ से है? ब्रह्मगिरी पहाड़ी से है। तो ऑप्शन राइट आपके यहाँ पर बी सही हो जाएगा, ठीक है। अगले प्रश्न आते हैं। प्रश्न आपसे अगला है, कावेरी नदी कौन से राज्यों से होकर गुजरती है? कावेरी नदी कौन से राज्यों से होकर गुजरती है? ये भी प्रश्न आपको कह सकते हैं पूछा गया है और ये प्रश्न आपको दिक्कत कर सकता है क्योंकि ऐसे प्रश्न में आप लोगों अगर फोकस नहीं किया है तो दिक्कत आपकी हो सकती है। तो यहाँ पर देखो कावेरी नदी जो आपकी जाती है वो आपकी तीन जगह से, तीन जगह की बात करें तो आपकी कर्नाटक से तो निकलती है भाई, केरल में जाएगी, फिर आपके तमिलनाडु में जाती है। तो ऑप्शन राइट आपका कौन सा हो जाएगा? यहाँ पर आपका बी सही हो जाएगा, ठीक है। और अगले प्रश्न आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, हाँ बस इतने ही प्रश्न आपके दिए गए थे आज की वीडियो में, इतने ही प्रश्न आपके हैं। देखो हमने यहाँ पर 25 प्रश्न आपके यहाँ पर 25 नहीं थे, 30 प्रश्न हमने यहाँ पर इतिहास के लिए थे पहले, ठीक है। और यहाँ पर लगभग आपके यहाँ पर ज्योग्राफी के लिए, ठीक है। और देखो थोड़ा सा समय इसलिए लगता है क्योंकि हम समझा समझा कर आपको पढ़ाते हैं, नहीं तो भैया हवा बौखा आंधी बौखा करना तो हमारा काम ही है।
मैराथन क्लास होती है तो हवा में भगते हैं। हो सकता है कि यूट्यूब में हमारे स्पीड में कोई पढ़ाता भी होगा, आपने देखा होगा यूपीजी के पढ़ाते, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो समझाने का जरूरी होती है उसे हम पढ़ाते हैं, और जहां समझाने का नहीं होता है वहां पर हवा में भगते हैं, तूफान की तरह भगते हैं, ठीक है ना। उम्मीद है कि आपको वीडियो को लाइक कर दीजिए।